मेरे यूटूब चैनल के लेटेस्ट अबडेस वाने के लिए इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद इस बेल आइकन पर क्लिक करें अब तो बाहर जाएके नोकरी डूड के लाओ तब तक तुमको मैं अपने हाथ से देता रहूंगा कमा कमा के अब तो बाहर जाएके नोकरी डूड क्याओ नोकरे मिले तो गराना नहीं मिले तो बहुत से स्टेशन बहुत से बस्टेंड खाली पड़े कहीं बेभी जगे देखके सो जाना लेकिन घर मत आना तीनों को आज नोकरी मिलनी चाहिए तब ही आना बबब मुझे बला कौन वो देगा जिससे आपको वो खड़ा हो सके क्या चाहता है तु इस उमर में मुझे से पता दे क्या चाहता है मेरा मतलब मुझे बला कौन नोकरी देगा है जिससे आपका बेटा आपकी पेरों पे खड़ा हो सके अरे पापा जगे जगे बेरोजगारी है यहां इतनी पॉपुलेशन है यहां जगे जगे जितने इस्कूल है उतनी नोकरी नहीं यहां जितने पड़े लिखे है न उतनी ही विखारी है यहां तो कैसे मिलेगी हमको नोकरी बताओ आप हाप पापा बिमारी से भी बड़ी है यह बेरोजगारी फैल रही है ऐसे जैसे हो कोई महामारी मिल नहीं रहा कोई कच्छे तक का एड़ यहां मिल नहीं रहा कोई कच्छे तक का एड़ यहां धगवान संटा सब शान थे यहां बगवान और संटा सब शान थे यह से यहां तो कौन सुनेगा घंटा होगा चलो फिर भी मैं आना कॉल सेंटर में जो ट्राइ करता हूँ चलो फिर भी आप कह रहे हो तो चलो मैं एक काम जानता हूँ तो थोड़ा बहुत उसमें ट्राइ कर सकता हूँ मैं लाफ्टर चलेंज या फिल्म इंडस्ट्री में एक्टर्स मिमिक्री के लिए ट्राइ करता हूँ शायद उसमें मेरा कुछ हो जाए तो मैं वहाँ जोग ट्राइ करता हूँ फिल गई तो बढ़िया बात है नहीं मिनी तो घर पे नहीं इस्टेशन पे सो जाऊँ चलो पापा फिर भी मैं ट्राइ करता हूँ मैं भी टूड़ता हूँ कुछ काम एडवर्टाइजमेंट एजनसी में जाकर करके थोड़े से एड स्लोकन आऊंगा नाम कमा कर दिल्चस्प होगा बहुत दिल्चस्प होगा तुम क्रो ऐसे देखकर मेरा ाश्रवात तुम तीनो के साते आजुश्मान जाओ बर्वनाओ अजी मैं रमेश बात कर रहा हूँ गटिया टेलीफॉन कंपनी से अजी मेरे बात हराम सिंग से हो रही है हराम सिंग जी स्वागत है आपका हमारे कॉल सेंटर पे क्या बात है सुबह सुबह हरामियों का फोन आना चालू हो गया सुबह हमारी शुब हो जाएगी वेलकम सर वेलकम अब हराम सिंग होगा तेरी दादी का पोता समझा मैंने को एक इन्फोर्मेशन चीए मैंने पांच सोगा रिचार्च करा है मेरे पचास रुपई बेलेंस क्यू है अब है बता साले हराम सारीम जी मैं आपकी जानकारी देख पा रहा हूँ आपका मोबाइल आधार कार्ड से लिंक है और आधार कार्ड पर लगे हुए फोटो से यह शो हो रहा है कि आपकी ओका चाहिए ना उस फोटो से ही शो हो रही है कि इस फोटो से पता चल रहा है कि आपकी ओका जो है ना पचास रुपए का रिचाज भी आप उधार के पेसो से लेके करवाते होंगे तो पांसो का रिचाज क्या आपने सपनों में करवाया था और दूसरा मेरे को यह भी शो हो रहा है साले तो यह बात बताए यह औरत का न में और को लोगों को फौन कर रहा है और उसके बाद में आज तीन महीने बाद रिचार्च कर रहा है तो पांसो के पांसो तुझे कौन रहेगा अब हराम से और साले इतने पर भी बेज़ती खरा क्या जब थोड़ी सी सुकून या थोड़ी सी खुशी नहीं मिलिये तो सुन इतने पर भी तेरी जो इंकमिंग आ रही है न और तेरी इंकमिंग आ रही है न उसका शुक्र मना वना जो तेरे वो खड़े हो रहे है न तो वो गायब करवा दूगा मतब तेरे जो नेट्रों के डंडे खड़े हो रहे है न साले वो भी गायब करवा दूगा न इंकमिंग न साले एक बात यात रख तुझे इस कंपनी से निकाल का अगर मेरे घर की नाली के पानी में नभा दिया न तो मेरा नाम बदल दे न साले हराम सिंग जाने कौन से कांड करके तू पेदा हुआ जो तेरा नाम पड़ा हराम सिंग तू मुझे क्या अब आएगा तू मुझे क्या भाएगा मैं खुद ये नोकरी छोड़ता हूँ साले सुबह सुबह मनुस हरामियों का फोन आ जाता है तो उसके बाद नोकरी करने मेरे क्या इच्छ होगी क्या जब पग गया से जाने से पहले एक बात और सुन ले मैंने तरको भी एक चीज़ और नहीं बता साले तेरे आदार कार्ट से ये भी शोरा है कि जो तूने मॉबाइल लिया है ना उस मॉबाइल के पैसे भी तूने अभी तक नहीं चुका है तो साले तू पहले उस पैसो को चुका उसके बाद में और बेज़ती करवानी है ना तो मुझे फोन करना समझे पग यहासे हराम स पक साले तेरी पैन के बाई पक